आप सभी का देवभूमि उत्तराखण्ड में स्वागत है। हम आपको आज लाए हैं घण्टाघर देहरादून में। इसका निर्माण ब्रिटिश शासनकाल के दौरान हुआ और यह घण्टाघर षट्कोणीय आकार का है, जिसके शीर्ष पर छह मुख पर छह घड़ियाँ लगी हुई है। यह ढांचा अपने आप में ही एशिया में अकेला है। यह घण्टाघर ईंटों और पत्थरों से बना हुआ है और इसके षट्कोणीय आकार में हर दीवार में प्रवेशमार्ग बना हुआ है। देहरादून का घण्टाघर नगर में सबसे सौंदर्यपूर्ण संरचना है। ये है इसका द्वार और इसकी विशेषता यह है कि हर दीवार में एक एक द्वार बना हुआ है। छह दीवारें हैं, छह की छह दीवारों में एक एक गेट बना हुआ है। यह क्लॉक टावर श्री आनंद सिंह जी रईस ने अपने स्वर्गीय पिता लाल बलबीर सिंह जी रईस की पुण्य स्मृति में बनवाया था। बलबीर सिंह जी देहरादून के प्रसिद्ध रईस और न्याय न्यायाधीश रहे हैं। 24 जुलाई 1948 को गवर्नर सरोजनी नायडू ने बलबीर क्लॉक टावर का शिलान्यास किया था। इसके ठेकेदार ईश्वरी प्रसाद चौधरी, नत्थूलाल व नरेंद्र देव सिंघल और वास्तुकार हरिराम मित्तल व रामलाल थे। घण्टाघर को देहरादून की शान माना जाता है और आप जब भी अपने परिवार के साथ देहरादून आए तो यहाँ अवश्य आए। यह है स्मारक स्वतंत्रता संग्राम में शहीद हुए सेनानियों के सबके नाम यहाँ पर अंकित हैं। हम सभी स्वतंत्रता संग्राम के शहीद एवं सेनानियों को नमन करते हैं। आशा करते हैं आपको यह हमारी वीडियो पसंद आई होगी। कृपया करके इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।